जो पूरा ब्लॉब होगा बहुत इंट्रेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आप लोगों ने अभी तक सुना होगा कि जैसे हम लोग क्या शादी से पहले हल्दी की रस्म होती है खासकर हिंदूों में होती है लेकिन कभी क्रिश्चन वेडिंग में ऐसा नहीं सुना कि वहाँ अज के रस्म हों होती हो लेकिन आज हम जहां ज़ा रहे हैं वो एक क्रिश्चन परिवार है और वह पा हल्दी की रस्म होने वाली है तो यह बहुत मज़िदार चीज़ है तो सोचा कि आप लोग के साथ भी जुरूर दिखाएंगे आप लोग के साथ शयर करेंगे तो तो दिखाते हैं कि क्रिश्चन में हल्दी सेरेमनी जो होती है वो कैसे होती है और इस बात को टाइब कियां कि ये दोनों बच्चों से अपनी जिन्दगी का सफर एक साथ पूरा करें जिन्दगी के हल्दी सब चीज़ को एक दूसरे के साथ भाठते है इस बंधन के सफर एक बंधन के सफर एक ब्लॉग पर डालूंगे सच अच्छा क्रिश्चन वेडिंग में हल्दी रस्म बहुत कम देखने को मिलती है तो दोस्तों ही स्टर विने डेलियल जिन्होंने जिनके यहां पर शादी है जिनकी बेटी की शादी हो रही है और यहीं पर हल्दी रस्म होनी है अपने आप से कहा था कि हम आपको दिखाएंगे किस तरह से क्रिश्चन वेडिंग में भी हल्दी रस्म होती है तो डेलियल बही एक चीज़ बताईए कि वैसे तो जनरली देखने को करती है यह चीज़ तो फिर यह कैसे आप लोग किया भी इस प्रथा को शुरूर किया गया है यह प्रथा को सुरूर नहीं किया है हम आई बिलीव इन जैसा देष्ट सब्हेश तो क्बीकिन हम लोग इंडिया में रहते हैं तो यहां के कुछ गुछ हम लोग अपनाते हैं ज यह हम आपको दिखाते रहेंगे वो उसके वो यह ना हमने बता दो एक्जान अग्राम यह वो चाल आज क्या किया जाए आपको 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 कर दो माँए खूरा झाल ब्रकान कर दोना तूरा के खूरा का बहा है तू होगी बांटू टू ओ पुडिये बांटू डू ओ होगे इमुन्देवी पतंगा वारिगी तू है में उड़िदी तो होगे इमुन्देवी हिलाते चले दी टूक टूक तू कर दी में कब तू कर दी या अंग्रीजी पड़ दी गिट पिट तू कर दी जिमें कोईन साथी बिग टोरिया तू केंटी बिग बेन दी पूरा लंदें थुमक दा ओ जदो नचे पहन दी पूरा लंदें थुमक दा तू केंटी बिग बेन दी पूरा लंदें थुमक दा ओ जदो नचे पहन दी पूरा लंदें थुमक दा लटे दी चादर बंते हनीमून कर माईया आप सामने आप सामने तेरा की साइज दस माईया मन मन दा पूरा निकताए सब कुछ क्लियर माईया तेरे सामने तेरे सामने लगदाए छोटा का लग माईया